जस चक्कम जलंतम गच्छई आयासम पायलम लोयाणम भूयाणम ज्वेवा विवादिवा रणंगणिवा रांगणिवा थम्बिण्वा मोहिण्वा सबजीव सत्ताणम अपराजु रखरकुसा। ओम नमो रति भगवती श्रीमती प्रक्षीणा शेष देव कलमसा दिव्य तेजु मूर्ति नमः श्री शांतिनाथा श्री पार्श्वनाथा सर्वविघ्न विनाशना सर्वपाक विनाशना सर्वगंधना सर्वसर्वनाशना। ओम हिराम हिरीम हुरूम हिरोम हिरमरा अस्सी औसा समस्त चतुर्वेद संघेशु भरत ऐरावत विदेश क्षेत्रों में विराजमान समस्त चतुर्वेद संघों में शांति हो शांति हो शांति हो। परम पूज्य आचार्य भगवंत श्री विद्यासागर जी महाराज सर्वसंगेशु परम पूज्य आचार्य भगवंत श्री गुरुवर विराग सागर जी महाराज सर्वसंगेशु एवं समस्त चतुर्वेद संघों में शांति हो शांति हो। समस्त नगर में शांति हो शांति हो। समस्त ग्राम में शांति हो शांति हो शांति हो। समस्त प्रदेश में विदेश में विश्व में शांति हो शांति हो शांति हो। श्रीमान शांति धारा यज्ञ करता अभिषेक करता श्रीमान अभिषेक जैन बंडा एवं समस्त दिगंबर जैन समाज गुलाबरा छिंदवाड़ा परिवारेषु एवं अत्र उपस्थित समाज परिवारेषु श्रीमान भैया तात्या जी तात्या भैया जी एवं समस्त सज्जनेषु सर्व शांतिम तुष्टिम पुष्टिम रिद्धिम वृद्धिम सौभाग्यम समृद्धिम कुरु कुरु। समस्त अत्र उपस्थित साधु गणेशु सर्वसंगेषु सर्व शांतिम तुष्टिम पुष्टिम रिद्धिम वृद्धिम सौभाग्यम समृद्धिम सर्वविघ्नार्थम तीर्थ यात्रा करे सिद्ध्यर्थम अत्र समस्त जीव शांतिम तुष्टिम कुरु सर्व शांतिम कुरु कुरु स्वाहा।
भगवान आदिनाथ के संदर्भ में हमने कल देखा था। आज हम अजितनाथ भगवान के संदर्भ में कुछ तत्व प्रस्तुत कर रहे हैं। इसके उपरांत उन अजितनाथ भगवान की स्तुति आचार्य समंतभद्र देव ने जिस रूप में की है, उसका भी हम कुछ आप लोगों को तथ्य सामने प्रस्तुत कर सकते हैं। अजितनाथ भगवान के पिताजी का नाम जितशत्रु था, उनकी माँ का नाम विजया देवी था और उनका जन्म साकेतपुरी अयोध्या में हुआ था। उनके गर्भ ज्येष्ठ कृष्ण पंद्रह को रोहिणी नक्षत्र में हुआ और उनका जन्म माघ शुक्ल दशमी को रोहिणी नक्षत्र में हुआ। माघ शुक्ल नवमी को उनका तप दीक्षा धारण की, यह भी रोहिणी नक्षत्र में हुई और माघ शुक्ल ग्यारस को उन्होंने रोहिणी नक्षत्र में केवल ज्ञान बोधि को प्राप्त किया। इसके साथ ही साथ उन्होंने चैत्र शुक्ल षष्ठी के दिन अपने रोहिणी नक्षत्र में मोक्ष की प्राप्ति की। उनकी मोक्ष की प्राप्ति सम्मेत शिखर के सिद्धवर कूट से हुई। ये तीर्थंकर आदि अजितनाथ भगवान का शरीर जो है 450 धनुष का था और उनका तपा हुए सोने के समान था रंग। उनके प्रमुख गणधर सिद्धसेन थे और उनकी प्रमुख आरिका आप्तगुप्ता थी। उनके लिए प्रथम आहारदाता जो थे ब्रह्मदत्त थे और उनके आहार को देने वाले ब्रह्मदत्त चक्रवर्ती कहा जाता था। इसके उपरांत उनके मुख्य श्रोता सगर चक्रवर्ती थे और इन्हें बोधि और दीक्षा की प्राप्ति के समय जिस वृक्ष के उन्होंने अवलंब लिया था वह सप्तछद और सप्तपर्ण था। इनकी कुल आयु बहत्तर लाख पूर्व की थी और इन्हें वैराग्य उल्कापात को देख करके हुआ था। इसके उपरांत इनके महायक्ष नाम के यक्ष और रोहिणी नाम की अजिता नाम की यक्षिणी थी। भगवान अजितनाथ की मूर्तियों पर जो चिन्ह बनाया जाता है वो हाथी का बनाया जाता है, अर्थात हम ये कह सकते हैं इनका चुनाव चिन्ह हाथी था। आचार्य समंतभद्र देव ने अजितनाथ भगवान को स्मरण करते हुए कहा है कि जब वो स्वर्ग से अवतीर्ण होने वाले देव आते थे और वो उनके साथ जब क्रीड़ा करते थे, उसकी क्रीड़ा में अजितनाथ भगवान प्राय जीत जाते थे और उनके बंधु वर्ग से भी जीता करते थे। इसलिए उनका नाम सबसे जीतने के कारण इस पृथ्वी पर उनके लिए हर, उनके पास इतनी शक्ति थी कि इतनी कला थी कि वो हर किसी से खेल में, युद्ध में, सब चीजों में जीत जाते थे, इसलिए उनका नाम अजित नाम पड़ा। आज भी अजितनाथ भगवान का नाम लेते हैं लोग जब उनके लिए एक मंगल की प्राप्त करने की आशा उम्मीद होती है, तो वर्षों युगों बीत जाने के बाद भी आज भी आचार्य समंतभद्र देव के अनुसार वो कहते हैं कि तीर्थंकर अजितनाथ भगवान का स्मरण मंगल की प्राप्ति के लिए सदैव आदर सहित किया जाता है। ज्ञानावरणी आदि कर्मों के मोहिनी कर्मों के नष्ट करने के बाद उन्होंने संपूर्ण कलंकों को शांत कर दिया था। ऐसे प्रभु शक्ति को प्राप्त होने वाले पृथ्वी पर जो संपूर्ण जिस तरीके से सूर्य मेघों से रहित हो जाता है, ठीक इसी तरीके से वे भी ज्ञानावरणी आदि कर्मों से रहित होकर के भव्य रूपी कमलों को विकसित करने में उनका काफी योगदान रहा है।